हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे pattern printing के बारे में। तो यार जैसा कि हमें पता है कि, अ, ये हमारे पास दे रखा है, हमारे पास ये कुछ इस तरीके का पैटर्न है, हमें इसको प्रिंट करना है। तो किस तरीके से करेंगे इसको हमें देखना है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि pattern printing आखिरकार हम कर क्यों रहे हैं, हमारा इसका मोटिव क्या है, अ, करने का मोटिव क्या है। तो सबसे पह-, अ, तो pattern printing को करने का मोटिव यही है कि जो भी हमने, अ, लूप पढ़ा है कि लूप कैसे काम करता है, हम उसका, उसकी हेल्प से हम इसको कर पाए। और जब हम इस पैटर्न को बनाएंगे तो हम जो भी लूप की कंडीशन, अ, जो भी लूप की कंडीशन होती है या फिर जो भी लूप के, अ, पैरामीटर्स होते हैं उसको हम अच्छी तरीके से समझ पाएंगे कि वो कैसे काम कर रहा है, लूप कैसे काम कर रहा है। तो बेसिक जो मोटिव है pattern printing का वो यही है कि हम लूप को अच्छी तरीके से समझ जाए, समझ पाए कि का-, कैसे काम करता है, कहाँ यूज करना है और कैसे यूज करना है। तो, अ, स्टार्ट करते हैं। देखो हमारे पास ये अपने पास कुछ, अ, पैटर्न है, इसको हमें प्रिंट करना है, जिसको हम हाफ पिरामिड भी बोलते हैं। तो इसको हमें प्रिंट करना है, तो हम कैसे प्रिंट करेंगे? तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर अपने पास, अ, रो कितने हैं, एक रो ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। तो एक तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रोज कितने हैं, पांच। तो हमें क्या करना है कि हर रो में जाना भी है प्रिंट करवाने के लिए। तो हमें एक तो पहली चीज की हमें आइटरेट करना है पूरे रो में, आइटरेट ओवर रो, ठीक है। पहली चीज तो हमें ये कि हमें पूरे रो में जाना है, तो इसके लिए आइटरेट करने के लिए हम एक for loop का यूज करेंगे। इतना तो समझ में आ रहा है। तो हम इसके लिए एक for loop का यूज करेंगे। for loop यहां पर लिख देता हूं। अब हमें दिख रहा है कि जो भी ये स्टार्स है, जो भी स्टार है वो हर रो में इंक्रीज होता जा रहा है, हर रो में इंक्रीज होता जा रहा है। तो यहाँ पर देख भी रहे हैं कि एक स्टार है यहाँ पर, यहाँ पर सेकंड रो में टू स्टार है, थर्ड रो में थ्री स्टार है। तो इसके लिए हम एक अलग, क्योंकि ये इंक्रीज होता जा रहा है तो हम कुछ इस तरीके का मैकेनिज्म लाए कि ये इंक्रीज हो जाए एक एक स्टार। तो इसके लिए भी हम एक for loop का यूज करेंगे। तो हम दो for loop का यूज करेंगे इसमें और इस तरीके से प्रिंट करेंगे। तो देखते हैं कुछ प्रोग्राम लिख के फिर वहां पर समझते हैं कि हमने किया क्या है। तो प्रोग्राम लिखते हैं। तो हमने ये वाला कोडिंग ब्लॉक्स की आईडी है, एक सेकंड, हम इस पे, अ, प्रोग्राम लिखते हैं अपना। तो सबसे पहले क्या कि हम यूजर से इनपुट मांग लेते हैं। जो भी हमारे पास ये है, जो भी हमें दिख रहा है कि ये हमने कितने लिए हैं, पांच, अ, जिसमें पांच रो है, ये कितना भी हो सकता है, ये यूजर पे डिपेंड करता है कि ये कितना वो देना चाहता है।
तो ये यूजर से हम इनपुट ले लेते हैं, तो हम इसके लिए एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं और वेरिएबल को, वेरिएबल का इनपुट हम यूजर से मांग लेंगे। तो इसके लिए हम एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं जो कि एन हमने बना लिया। अब इसका इनपुट हम दे देते हैं कि, अ, अ, इनपुट ले लेते हैं यूजर से, हमने इनपुट ले लिया, ठीक है। तो उससे पहले हम कुछ प्रिंट भी करवा देते हैं कि भाई यूजर को कि दिखे कि enter the size of the, uh, pyramid. इसका नाम तो मुझे भी नहीं पता, बट हाफ पिरामिड, अ, लोग बोलते हैं पिरामिड, ठीक है। इस तरीके से कुछ होगा। अब हमने मान लो इनपुट भी ले लिया। अब इनपुट लेने के बाद हम क्या करेंगे, हम एक for loop यूज करेंगे जो कि कहां से कहां तक जाएगा, जो पूरे रो में, अ, आइट्रेट करेगा। तो ये जो, अ, यूजर ने इनपुट दिया है ये एन, ये क्या है हमारे पास, ये नंबर ऑफ रोज ही तो होगा। अगर हम चेक करें तो ये नंबर ऑफ रोज होगा। तो एक बार देख भी लेंगे एंड जो कि एक हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया आई, और ये कहाँ तक जाएगा, नंबर ऑफ रोज तक, जो कि एन है, जो कि यूजर ने दिया है, और इसकी वैल्यू को हम इंक्रीज कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। अब हम क्या कर रहे हैं, हम देख लेते हैं एक बार यहाँ पर। देखो हमारे पास ये कितने हैं, 1 2 3 4 5, 5 रो है, बट ये कितने भी हो सकते हैं, इट डिपेंड्स ऑन यूजर कि यूजर कितना इनपुट देता है। तो हमने यहाँ पर एक वेरिएबल मान लिया है यहाँ पर कि भाई, अ, देख लो कि हमने एन लिया है और यहाँ पर जो भी यूजर इनपुट देगा हम उसके अकॉर्डिंग ही अपना पिरामिड बनाएंगे। तो हमने क्या कहा था कि एक, अ, आइट्रेट करने के लिए पहले तो हम आइट्रेट करेंगे पूरे, अ, रो में, तो उसके लिए भी हमने एक for loop का यूज किया था। और फिर इसके बाद हम एक कंडीशन यूज चेक कर रहे हैं कि यहाँ पर जो भी स्टार्स हैं हम उनको एक एक इंक्रीज भी कर रहे हैं हर रो में। तो उसके लिए भी हम एक for loop ले लेते हैं और उसको भी कुछ इस तरीके से लिखते हैं। तो नेस्टेड लेंगे तो फॉर इंट जे इसको मान लेते हैं, और जे, जे जो होगा वो कहाँ तक होगा हमें ये सोचना है कि जो हम कॉलम में आइट्रेट कर रहे हैं, इसको हम कह देते हैं कि कॉलम में जो आइट्रेट कर रहे हैं तो हमें कित, कित कहाँ कैसे आइट्रेट करना है। देखो पहले कॉलम में, अ, पहले रो में हमें पहले कॉलम तक आइट्रेट करना है, दूसरे रो में दूसरे कॉलम तक आइट्रेट करना है, तीसरे रो में तीसरे कॉलम तक आइट्रेट करना है, और चौथे रो में चौ-, चार। यहाँ पर देख रहे, देख रहे होंगे आप, मैं एक बार पेन से लिख देता हूँ कि ब्लू ले लेता हूँ। तो देखो हम क्या कर रहे हैं कि पहले रो में गया, दूसरे रो में गया, तीसरे रो में गया, चौथे रो में गया, पांचवें रो में गया, ये तो हम आइट्रेट कर लिए रो में। अब हमें क्या करना है कि कॉलम में भी जाना है कि कितने स्टार्स है, स्टार्स को प्रिंट भी तो करवाने हैं। तो देखो हमारे पास पहले रो में कितने स्टार हैं, 1, दूसरे रो में कितने स्टार है, टू। मतलब कि जितना जो रो है, आई की वैल्यू जो है, आई क्या है अपने पास नम, नम, रो, ये रो है, तो आई की वैल्यू जितनी है उतनी ही हमारे हाँ, जे की वैल्यू भी होगी। मतलब कि कॉलम जो होगा, देखो पहला रो पहले कॉलम में आइटरेट कर रहे हैं, पहले रो में पहले कॉलम में, दूसरे दूसरे रो में कर रहे हैं और दो कॉलम में आइटरेट कर रहे हैं, ये दो कॉलम में, पहले में भी और दूसरे में भी, तीसरे रो में पहले कॉलम में, दूसरे कॉलम में और तीसरे कॉलम में। मतलब कि हम जिस रो में है उतने बार हम कॉलम में आइटरेट कर रहे हैं, पहले दूसरे तीसरे, इस तरीके से। तो हम एक बार लिखते हैं, फिर यहाँ पर समझ में भी आएगा। तो हम कहाँ तक जा रहे हैं। अगर मैं पहले रो की बात करूं तो पहले रो में हम, मतलब कि जो हमारा जो आई है वो क्या है, रो में आइटरेट कर रहे हैं, तो ये जो जे है कॉलम वाला वो कहाँ तक आइटरेट करेंगे, आई तक। आई हमारा क्या है, कॉलम है ना, तो हम आइटरेट तक, कॉलम रो तक आइटरेट करेंगे इस तरीके से, और फिर जे प्लस प्लस दिख रहा है इस तरीके से कुछ। और हम क्या करेंगे, सॉरी सी आउट, और स्टार हमें प्रिंट करवाना है, ठीक है, इस तरीके से हमें प्रिंट करवाना है और बाकी कुछ नहीं करना हमें, बस हम रिटर्न कर देंगे अपने फंक्शन को। अब हम एक बार रन करके चेक करते हैं और इनपुट दे देते हैं, मान लेते हैं पाँच, तो हमारा किस तरीके से प्रिंट हो रहा है देखते हैं एक बार। ओ, कुछ एरर आ रहा है यहाँ पर, सॉरी हमने यहाँ पर सेमी कॉलन नहीं लगाया है, अब अब सही होगा। ओह, हमने स्पेस तो दिया ही नहीं। हम क्या कर रहे हैं कि पहले रो में जा करके, पहले कॉलम में जा, पहले रो में जा करके हमने प्रिंट कर दिया। अब उसके बाद हमें कॉलम अपना रो चेंज कर रहे हैं, तो रो चेंज करने से पहले हमें क्या करना होगा, हमें स्पेस भी तो देना, जो भी वो लाइन है उसको लाइन को एंड कर देना होगा, तो हमने एंड कर दिया। अब हमारा प्रोग्राम कुछ सही चलेगा, इस तरीके का चलेगा, ठीक है। Enter the size of the array, size of the pyramid हमने फाइव दे दिया। फिर इसके बाद कुछ इस तरीके का पैटर्न बन रहा है, देख रहे होंगे ये चार बन रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर ये आई के बराबर नहीं किया है। अब हमारा प्रोग्राम सही चलेगा, बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट। तो इसमें कुछ बातें ध्यान रखनी होती है कि भाई हम कहाँ से कहाँ तक आइटरेट करें, कौन से कॉलम में आइटरेट करें और कौन से रो में आइटरेट करें, ये सब चीजें हमें ध्यान रखनी होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। Now thanks for watching.